हाई Impact Academy में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे Hindi वर्णिका फर्स्ट लेसन Dahi wali mangmma का objective questions। इसके पहले हम इस चैप्टर का सब्जेक्टिव क्वेश्चन देख चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा तो इस चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, Dahi wali mangmma कहानी का कहानीकार कौन है? इस Dahi wali mangmma कहानी का कहानीकार कौन है? ऑप्शन है श्रीनिवास, सातकोरी होता, ईश्वर पेटलीकर या सुजाता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीनिवास। अगला क्वेश्चन दो नंबर, Dahi wali mangmma कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? Dahi wali mangmma कहानी का प्रमुख पात्र कौन है? ऑप्शन है लक्ष्मी, मंगम्मा, पापति या सीता। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ख नंबर यानी मंगम्मा। अगला क्वेश्चन, Dahi wali mangmma कहानी का अनुवादक कौन है? Dahi wali mangmma कहानी का अनुवादक कौन है? ऑप्शन है श्रीनिवास, बी आर नारायण, ईश्वर पेटलीकर, गोपाल दास नागर। इसका राइट आंसर हो जाएगा बी आर नारायण, ख नंबर। बी आर नारायण क्या है? Dahi wali mangmma का अनुवादक हैं। अगला क्वेश्चन चार नंबर, श्रीनिवास जी का जन्म कब हुआ था? श्रीनिवास जी का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन है छः जून अठारह सौ इक्यानवे, छः मई अठारह सौ इक्यानवे, सात मई अठारह सौ बानवे, छः जून अठारह सौ बानवे। इसका राइट आंसर हो जाएगा क नंबर यानी छः जून अठारह सौ इक्यानवे। वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर, मंगम्मा के परिवार के कुल कितने सदस्य थे? मंगम्मा के परिवार के कुल कितने सदस्य थे? ऑप्शन है दो, तीन, चार, पाँच। इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा बताइए? ग। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ग यानी चार। अगला क्वेश्चन है छः नंबर, श्रीनिवास जी का जन्म कहाँ हुआ था? श्रीनिवास जी का जन्म कहाँ हुआ था? क उड़ी उड़ीसा, ख बिहार, ग मध्य प्रदेश, घ कर्नाटक। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटक। श्रीनिवास जी का जन्म कर्नाटक में हुआ था, कोलार कर्नाटक में श्रीनिवास जी का जन्म हुआ था। अगला क्वेश्चन है सात नंबर, मंगम्मा की बहू का क्या नाम था? मंगम्मा जो थी उसकी बहू का क्या नाम था? ऑप्शन है कंजमा, नंजमा, संजमा या फिर रंगमा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ख नंबर यानी नजमा। मंगम्मा की बहू का नाम नजमा था। अगला क्वेश्चन ख नंबर, Dahi wali मंगम्मा किस भाषा में रचित कहानी है? Dahi wali मंगम्मा किस भाषा में रचित कहानी है? ऑप्शन है उड़िया, तमिल, गुजराती, कन्नड़। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? घ, यानी कि कन्नड़। अगला क्वेश्चन, रंगपा कौन था? ऑप्शन है मंगम्मा का पुत्र, एक जुआरी, नजमा का भाई, इनमें कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ख, यानी कि एक जुआरी था। अगला क्वेश्चन दस नंबर, Dahi wali मंगम्मा कहानी किसे संदेश देती है? ऑप्शन है माताओं को, पुत्रियों को, बहुओं को, बेटों को। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए जल्दी। माताओं को, पुत्रियों को, बहुओं को या फिर बेटों को? तो यह राइट आंसर हो जाएगा ग नंबर, यानी बहुओं को देती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मंगम्मा क्या बेचती थी? ऑप्शन है दूध, मक्खन, दही, घी। बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका राइट आंसर हो जाएगा ग नंबर, यानी कि दही बेचती थी। अगला क्वेश्चन बारह नंबर, Dahi wali मंगम्मा कहानी का कथावाचक कौन है? Dahi wali मंगम्मा कहानी का कथावाचक कहाँ की है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उड़ीसा से, बेंगलुरु से, बिहार से या फिर कलकत्ता से। इसका राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु की है, यानी जो Dahi wali मंगम्मा का कथावाचक है वो कहाँ से है? बेंगलुरु से। अगला क्वेश्चन तेरह नंबर, तेरह नंबर क्वेश्चन, नजमा, मंगम्मा एवं नजमा के बीच झगड़ा मिटाकर अच्छा संबंध स्थापित करने का माध्यम कौन था? ऑप्शन है रंगपा, मंगम्मा का बेटा, मंगम्मा का पोता, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मंगम्मा का पोता, ग नंबर। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर, कथावाचक को मंगम्मा क्या कहती थी? ऑप्शन है बहन जी, काकी जी, माँ जी, दीदी जी। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? माँ जी, ग नंबर। आगे पंद्रह नंबर क्वेश्चन, बहू की दशा, बहू की दशा है। ऑप्शन है मछली सी, मगरमच्छ सी, गिरगिट सी, इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर बताइए क्या हो जाएगा? जल्दी बताइए क्या हो जाएगा? ख नंबर मगरमच्छ सी। अगला क्वेश्चन, अधिक बुद्धिमान कौन थी? ऑप्शन है मंगम्मा, नजमा, नजमा की माँ, इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? जल्दी कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, क्या हो जाएगा? जल्दी जल्दी। इसका राइट आंसर हो जाएगा नजमा। नजमा क्या थी?
नजमा अधिक बुद्धिमान थी। अगला क्वेश्चन सत्रह नंबर और लास्ट क्वेश्चन है, Dahi wali mangmma का कथावाचक कौन है? Dahi wali mangmma का कथावाचक कौन कौन है? ऑप्शन है एक कलाकार है, बेंगलुरु की एक संभ्रांत महिला है, एक शिक्षिका है, या फिर इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा बेंगलुरु की एक संभ्रांत महिला है। और अगला वीडियो, अगला जो चैप्टर होगा उसका अगले वीडियो में मिलेगा आपको। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा दे ताकि आने वाली वीडियो जो होगी सबसे पहले आप तक पहुंचेगी। धन्यवाद।